हेलो हाय फ्रेंड, मैं बिट्टू तिवारी फ्रेंड्स आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। इससे पहले फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CSIR NET दिसंबर 2019 पार्ट सी का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 18। ये क्वेश्चन आपका 4.75 मार्क में पूछा गया है और ये आपका इंटीग्रल इक्वेशन से क्वेश्चन है। समझते हैं यहाँ पे यदि हम कैलकुलस ऑफ वेरिएशन और इंटीग्रल इक्वेशन से जो क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं उनके लेवल की बात करें तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन होते हैं, बट यहाँ पे क्या होता है, कैलकुलेशन वर्क होता है। ठीक है, यदि आप कैलकुलेशन के अंदर मिस्टेक नहीं करते हो, बिल्कुल यहाँ पे एक ही टाइप से इसका सोल्यूशन क्या होगा, कितने सोल्यूशन होंगे या फिर इसका सोल्यूशन होगा तो उसको निकाल के दिखाइए। इसी टाइप से ही क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं, बट यहाँ पे कैलकुलेशन वर्क तो करना होगा आपको, और कैलकुलेशन वर्क यदि करते हो तो डेफिनेटली अपना मार्क गेन कर सकते हो। किसके अंदर, सीओबी और इंटीग्रल इक्वेशन के अंदर। ठीक है, आइए क्वेश्चन को समझते हैं। कहता है the integral equation phi x is equals to one plus two by pi integration zero to pi cos square x phi t d t has, first option में कहता है नो सोल्यूशन, सेकेंड ऑप्शन में कहता है यूनिक सोल्यूशन, थर्ड ऑप्शन में कहता है more than one but finitely many solution, और जो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ है उसके अंदर आपसे ये बताता है कि इसके पास कितने सोल्यूशन होंगे, इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन होंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। क्या है, क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पे आपको जो है इस टाइप के क्वेश्चन को आपने सिंपली सॉल्व किया होगा काफ़ी टाइम, फिर भी यहाँ पे देखिए सॉल्व करते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है। ये आपका phi x is equals to one plus two by pi integration zero to pi cos square x phi t d t. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, कोस स्क्वायर एक्स कॉन्स्टेंट की तरह बिहेव करेगा, इसका इंटीग्रेशन टी के रिस्पेक्ट में है तो cos square x behaves like as constant, तो इसको हम बाहर करेंगे इंटीग्रेशन से, और यहाँ से आपको क्या मिलेगा, phi x is equals to one plus two by pi cos square x integration zero to pi phi t d t, ये आपका हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे लेट कर लीजिए, let integration zero to pi phi t d t is equals to एक कॉन्स्टेंट नाम दे दीजिए, हमने लेट किया लेट से। ठीक है, सी हमने से किया और यहाँ से हम करेंगे, चलिए ये सी की वैल्यू एबव इक्वेशन में रखेंगे तो ये आपको मिलेगा one plus two by pi cos square x into c. अब यहाँ पे क्या है, लेफ्ट साइड को भी सी बनाने की कोशिश कीजिए, means integration zero to pi phi x तो है ही और डी एक्स, मीन्स क्या है, बोथ साइड आप जीरो टू पाई लिमिट लगाइए और एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कीजिए। ठीक है, तो यहाँ से आपको zero to pi phi x d x is equals to integration zero to pi one into d x plus two by pi integration, यहाँ पे सी भी होगा, integration zero to pi cos square x d x, ठीक है। अब यहाँ पे कोस स्क्वायर एक्स है, ओके। अब यहाँ पे जो है इसके लिए फार्मूला आपको पता होना चाहिए। यदि आपको फार्मूला पता है तो आपको इसके आगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये आपका integration zero to pi phi x d x, clearly ये चीज़ें क्या लिखी हुई है, यहाँ पे टी है, यहाँ पे एक्स है, that means इसको आप सी बोल सकते हो। क्या है, यहाँ पे आप सी बोल सकते हो। ये आपका क्या हो जाएगा, सी is equals to, यहाँ पे वन है, इसका मतलब डी एक्स है, डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या आएगा, एक्स, लिमिट क्या होगी zero to pi plus two c upon pi, और इसको भी आपको सिंप्लीफाई करना होगा। किसके अकॉर्डिंग, फार्मूले के अकॉर्डिंग। सिंपली इसको जो है आप इंटीग्रेट नहीं कर सकते, इसको इंटीग्रेट करने के लिए आपको फार्मूले की रिक्वायरमेंट होगी। कास स्क्वायर एक्स के लिए क्या है, यदि आपको फार्मूला पता है तो ईजिली आप क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे आपको प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। अब यहाँ पे हम फार्मूला आपको बता देते हैं। फार्मूला ये है, cos square x is equals to क्या होता है, one plus cos two x divided by two, ठीक है। और साइन एक्स में तो माइनस हो जाता है जैसा कि आपको पता होगा। अब यहाँ पे इंटीग्रेशन जीरो टू पाई और यहाँ पे बाई में टू हो जाएगा, इस टू को हमने बाहर किया और यहाँ से आपको मिल जाएगा one plus cos two x d x, okay. और टू से ये आपका टू कैंसिल आउट हो चुका है, ओके। अब यहाँ पे आइए, यहाँ से आपको मिलेगा c is equals to pi minus zero means pi plus c by pi, और यहाँ से आपको इंटीग्रेट कर लेना होगा। तो इंटीग्रेट आप करोगे तो आपको मिलेगा x plus cos two x का minus sine two x minus sine two x और टू एक्स का करेंगे बाई में two, limit zero to pi. ये आपको सी is equals to मिलेगा pi plus c upon pi और यहाँ से आपको पाई मिल जाएगा और माइनस साइन पाई की value sine two pi sine n pi की वैल्यू जीरो यानी equals to two, sine two pi की वैल्यू भी जीरो, माइनस जीरो और साइन जीरो की value zero, minus zero minus zero minus minus plus zero, ठीक है, ये हो जाएगा। और फाइनली यहाँ से आपको पाई मिलेगा। इसका मतलब यहाँ से पाई से पाई भी आपका कैंसिल आउट हो चुका है, तो ये रहा। यहाँ से आपको क्या है, सी से सी भी कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पे c plus zero is equals to pi plus c कर दीजिए, सी से सी आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। This implies that pi is equals to zero. क्या पाई जीरो के इक्वल लाया जा सकता है? This is impossible, impossible, ऐसा कभी नहीं हो सकता। इसका मतलब जो है, जो ये गिवन है फाइव एक्स, जो आपको इंटीग्रल इक्वेशन गिवन है, इसका कोई भी सोल्यूशन नहीं आएगा, क्योंकि ये क्या चीज़ आ चुकी है, दिस इज इम्पॉसिबल, जो कि इम्पॉसिबल है, ठीक है। और यहाँ से आप कांस्टेंट की वैल्यू कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे थे और आपको क्या मिल चुका है, इम्पॉसिबल वैल्यू, जिससे आप मीनिंगलेस है, ठीक है। और इसका मतलब जो है इसके पास क्या होगा, कोई सोल्यूशन नहीं होगा, दिस इज इम्पॉसिबल, ठीक है।
यहाँ से क्या हो जाएगा, इट हैज नो सोल्यूशन। और यहाँ पे जब इसके पास कोई सोल्यूशन नहीं है, किसके पास, इस इंटीग्रल इक्वेशन के पास कोई सोल्यूशन नहीं है, तो जब कोई सोल्यूशन नहीं है ऑप्शन पे आइए, कहता है नो सोल्यूशन, यूनिक सोल्यूशन, जब कोई है नहीं तो ये कह रहा है कि एक सोल्यूशन तो है, इसका मतलब ये रॉन्ग है। कहता है more than one but finitely many solution, कोई सोल्यूशन ही नहीं है, इसका मतलब जो है ये भी रॉन्ग है आपका। इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन ये भी आपका रॉन्ग है। ये फर्स्ट ऑप्शन कहता है आपका नो सोल्यूशन। तो क्वेश्चन नंबर 18 के अंदर आपने सोल्व किया इंटीग्रल इक्वेशन को, आपको impossible value pi is equals to zero मिली जी। वहाँ से आपने ये डिसाइड किया कि इसके पास क्या होगा, कोई भी सोल्यूशन नहीं आएगा, और आपने ऑप्शन किया पिक कौन सा ऑप्शन फर्स्ट। और यहाँ से आपने जो है कितने मिनट का टाइम दिया, नियरली आपने टू टू थ्री मिनट का टाइम दिया और क्वेश्चन को आपने सोल्व किया। यहाँ पे आपका ओनली वन ऑप्शन ही करेक्ट है, ठीक है। और आपको मार्क कितने मिले, 4.75 मार्क मिल चुके। क्या इसके अंदर ज़्यादा कैलकुलेशन वर्क था? नहीं, कुछ भी कैलकुलेशन वर्क नहीं, इतना तो आप कर ही सकते हो और डेफिनेटली अपना 4.75 मार्क गेन कर सकते हो, ठीक है। Thank you friends for watching my video.